दोस्तों वेल्कम वेक टू माई चैनल तो चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चलिए जम बहुत ही जादा टेश्री गाजर कालवा बनाते हैं तो देखिए हाँ पर हमने गाजर को अच्छे से ग्रेट कर लिया है घीस लिया है पहले हमने गाजर क को घिस की रखाने इसे डाल देंगे फ्रेंट्स अभी हमने थोड़ा सा गीड़ाले आगे और हम गीज में एड़ करेंगे तो आप वीडियों बने रहें वीडियो को इसकीप ना करें पूरा फुल वीडियो वाच करें और फ्रेंट्स आप लोग कमेंट्स में जरूर से तो देखिए इसे हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है फ्रेंट्स किसको आपको भी अगर मेरी तरह गाजर खल वह बहुत ज्यादा पसंद है तो आप लोग कमेंट्स में बताना कि किसको ज्यादा पसंद है किसको मेरी तरह बहुत ही ज्यादा गाजर खल पसंद है मुझे तो बहुत ही पसंद है मैं इसे विंटर में जरूर से मतलब इसे मतलब बहुत ही बनाती हूने विंटर में क्योंकि स्तेिफिए विंटर सीजन में हमें खाने कि मिलता है जो मतलब अच्छा व Neden रहता है वो यह वाले गाजार कलववा बहुत ही अच्छा लगता हुए जैसे नॉर्मल सीजन में गाजार मिलता है उसका हलवा उतना अच्छा नहीं लगता है तो देखिए इसे बुनते बुनते हमें करीबन दस मिनिट हो गया है क्योंकि हमने गैस के फ्लेम को हाई किया हुआ है इसलिए हमें दस मिनिट में अच्छे से बुन गया है तिसे फ्रेंट्स हमें बुनने के लिए अच्छा खासा टाइम चाहिए पिल्कुल भी बुनने में कंजूसी मत करना अच्छा खासा इसे टाइम लेगा फ्री नो तभी अच्छे से इसे बनाना मेरे एक-एक मैथर को फॉलो करना तो हमने यहां पे एक का टोड़ी सक्कर डाल दिया है अब सक्कर के साथ भी हम गाजर को चार से पांच मेट तक भुनेंगे अगर इस तरीके साब सक्कर डालते हैं तो गाजर खलवा का कलर बहुत ही बड़ी है मतलर रेड निकल के आता है अधरवेस पहले आप यहां मिलक एट कर दोते हैं उसके बाद सक्कर डालते हैं तिससे कलर उत्ता बढ़िया नहीं दानेदार होते हैं फिर मैंने आदा का टोड़ी के करीब और सक्कर डाल दिया मुझे लग रहा था तो कम मिठा होगा क्योंकि हम ने आप अच्छी खासी दूद की क्वांटिटी ले रखी है दूद के हिसाब से और गाजर के हिसाब से आप हम मैजरमेंट करके सक्कर डालेंगे तो देखिए हमने अच्छे तरीके से मिक्स करते हैं देखिए हमने यहाँ पर सुगर डाल दिया है सक्कर डाल दिया है तो बहुत ही अच्छे तरीके से और ही बढ़िया तरीके से हमारा गाजर बन जगा क्योंकि सुगर से पानी रिलीज होता है इसलिए और भी मतलब अच्छे तरीके से बुनेगा अगर आप इसमें सक्कर नहीं डालते हैं ऐसी बुनते हैं तो इस कंडिशन में काजर जल जाते हैं तो हमने आप दूद को भी अच्छे तरीके से बॉल कर लिया है कि अब अब हमारा गाजर अच्छे से बुन गया है अब हम इसी इसरेच पर दूद को यहां पर डाल देंगे तो फ्रेंच दूद को डालते हैं हम एक दम केरफुली हमें दूद को डालने क्योंकि अच्छा कासा बॉयल के हुआ हमने यहाँ पर दूद डाला है भी से डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे देखिए आपको मैं इसका टॉप सिरिट बताते हैं आप अगर इस तरीके से दूद डालते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से फट जाता है दूद मतलब थोड़ा थोड़ा फटता है जादा नहीं जो कि खाने में बहुत टेश्टी लगता है बहुत ही बड़िया लगता है अब यहां पर हमने तीन से चार इलाइची को खोल लिया दरदरा बस थोड़ा सा इसे कुटा है ज्यादा नहीं कुटा है ज्यादा कुटेंगे तो थोड़ा सा इसमें कड़वा पन कर फ्लेवर आज इससे हल्का सा बस खोल लेना है पर देखेँ इसे अच्छे तरीके से मिक्स करने ही तो फ्रेंस जल्दी से जल्दी मेरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दीजिए कि मेरा भी चैनल मॉनिताइज हो जाएं और आपके साथ एक छोटी सी पार्टी हम इंज्डूइड करेंगे 1000 सब्सक्राइबर हो जाने पर त क्योंकि मैं भी 1000 सब्सक्राइबर के बहुत ही करीव है फ्रेंड्स तो जल्दी से मेरे 1000 सब्सक्राइबर कम्प्लीट कर दीजिए देख सकते ही जितना टाइम होगा न उतना ही दीरे दीरे इसके दानेदार जो हमारे दूद होगा फटके निकलेगा इतना बड़िया लगता है ना कि मतलब फ्रेंड्स मैं तो जरूर से इससे मतलब हफते में दो दिन तो बनाई लेती हुई इतना जादा मुझे पसंद है कि बहुत ही जादा अच्छा लगता है और मैं कभी-कभी वि घाजर खलवा कैसे बना सकते हैं अ के है दिखिस अच्छे तरीके से मिक्स करते रहना हे थोड़ा तो मैनत लगता है रबाने वटी जादा टेश्टे होता है मेरा तु मिम्ठे में सबसे जlon Wak Exactly अऋ बनाती हूँ इतना ज्यादा मुझे अच्छा लगता है कि देखिए कि हमारा दूद अच्छे तरीके से पग गया देखी बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा हलवा अच्छे से बनके तयार हो गया है यहां पर हमने किस्मिस डाला है क्योंकि हमें किस्मिस डाल कर मतलर किस्मिस वाला फ्लिवर जादा अच्छा लगता है और बाकी हम काजू जुने डालते हैं क्योंकि मेरे ऐसा पसंद नहीं करते हैं अब थोड़ा सा यहाँ पे हमने रेसिकेटिट कोकोनट भी डाल दिया है इससे और भी बढ़िया टेस्ट आएगा तक आगर आप नहीं डालते तेक पर ट्राय करना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है बस जादा से डालना है जादा नहीं डालना है नहीं तो आपका ऐसा लगेगा कोकोनट का हम अलवा बनाए हैं बस तोड़ा सा डालना एक अलग सा फ्लेवर निकल के आता है देखिए आप खुजी खुदी फ्रेंड्स imagine किजिए desiccated coconut, ilaichi और milk फटा हुआ थलका सा फटा हुआ milk ये तीनों का टेस्ट कितना ही बढ़िया आएगा गाजर खलवे में अब खुजी थोड़ा से imagine किजिए किता बढ़िया आएगा तो आप लूँ जरूर से इस तरीके से हलवा बनाए और मेंसे कमेंट्स में सेयर करें कैसा लगा आज का रेस्पी देखिए हमारा हलवा बनके तयार आपको हम दिखाती किता दानिदार बना है तो वीडियो पसंदे तो make sure like करिएगा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आकन को प्रेस करेगे कि डारिक्ट नोटिफिकेशन आपके वाल में जाएगा